Hello my dear friends, how is life? Welcome to Learn English Online with Krishna. Learn English Online with Krishna में आपका स्वागत है दोस्तों। अच्छा दोस्तों, हम सभी को एक बात मालूम है कि अगर हमको ज़िंदगी में आगे बढ़ना है तो हमारा कम्युनिकेशन बहुत ही इफेक्टिव होना चाहिए। इफेक्टिव कम्युनिकेशन क्या होता है दोस्तों? इफेक्टिव कम्युनिकेशन के दो पहलू होते हैं। पहला पहलू तो ये है कि आप जिस किसी भी लैंग्वेज को बोल रहे हैं, चाहे वो हिंदी है, चाहे उर्दू है, चाहे इंग्लिश है, आपकी जो लैंग्वेज है वो ग्रामेटिकली 100% करेक्ट होनी चाहिए, बिल्कुल करेक्ट। उसी का असर छूटता है दूसरों पर। मैं आपको काफ़ी एक्सपीरियंस है मेरे पास, तब मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपकी लैंग्वेज ग्रामेटिकली करेक्ट है तो उसका असर लोगों पर छूटता है। और अगर ब्रोकन कम्युनिकेशन, ब्रोकन लैंग्वेज बोल रहे हैं, ब्रोकन इंग्लिश में बोल रहे हैं, टूटी फूटी इंग्लिश में बोल रहे हैं, उसका असर नहीं छूटता लोगों पर और लोग हमको अच्छी नज़र से नहीं देखते। तो पहला पहलू तो ये है दोस्तों कि लैंग्वेज हमारी बिल्कुल क्लीन, क्लियर, एकदम ग्रामेटिकली करेक्ट होनी चाहिए। दूसरा पहलू ये है कि जब हम जिन वर्ड्स का इस्तेमाल करने जा रहे हैं अपनी कम्युनिकेशन में या जिन सेंटेंसेस का इस्तेमाल करने जा रहे हैं, वो जो वर्ड्स या सेंटेंसेस है ये आपको बहुत ही केयरफुल इनका सिलेक्शन करना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि मन में जो आया वो बोल दिया, उससे बात बनती नहीं है, असर नहीं छूटता लोगों पर। तो असर लोगों पर छूटे इसके लिए हमको बहुत केयरफुली इन वर्ड्स का सिलेक्शन करना है। इन्हीं में से कुछ वर्ड्स ऐसे हैं दोस्तों जिनको POWER WORDS कहा जाता है। POWER WORDS आपकी कम्युनिकेशन को काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी इफेक्टिव बनाते हैं। आज की क्लास में हम कुछ POWER WORDS के बारे में सीखेंगे कि ये क्या होते हैं, इनको कैसे यूज़ करना चाहिए। तो ये बहुत ही यूज़फुल क्लास है आपके लिए, क्योंकि इससे आपकी कम्युनिकेशन काफ़ी अच्छी होगी। आपको बहुत ध्यान से वीडियो को एंड तक देखना चाहिए, वो कहने की ज़रूरत नहीं है, जिससे कि आप इन सारे वर्ड्स की मीनिंग और इनके यूज़ को ठीक से सीख सकें। तो दोस्तों जो सेशन है हमारा आज का, जो आज की जो क्लास, उसका नाम है POWER WORDS, और हम एक एक करके सीखते हैं कि ये POWER WORDS क्या है। एक्चुअली ये जितने भी वर्ड्स मैंने लिखे हैं ये सारे वर्ड्स आपको पहले से मालूम है, बस हमको इनको यूज़, इनको यूज़ करने का सही तरीका सीखना है। पहला वर्ड है दोस्तों ग्रेट। अब ये ग्रेट वर्ड हमको कहाँ कहाँ इस्तेमाल करना है, इसकी मीनिंग होती है बहुत अच्छा या महान। तो महान वाली मीनिंग को भी साइड में रख देते हैं, जो इसकी मीनिंग है बहुत अच्छा, उस मीनिंग में हमको इसको यूज़ करना है। तो दोस्तों ये जो वर्ड है ग्रेट, अगर आपने किसी को कोई काम दिया था करने के लिए और उसने वो काम कर लिया और अब आपको आके बता रहा है कि ये काम हो गया, वहाँ पर आप बोल सकते हैं ग्रेट। कोई भी ऐसी बात जो आपको अच्छी लगी है, जो आपके हक में है, आपको, आपने किसी को दिया था काम, कोई प्लान ही बन रहा है, पिकनिक पे ही जाने का प्लान बन रहा है, आपको अब वो प्लान बताया जा रहा है, आपको सुन के अच्छा लगा, आप बोल सकते हो ओह ग्रेट। नहीं तो आप बोल सकते हैं दैट्स ग्रेट, छोटा सा सेंटेंस है दैट्स ग्रेट, ये बोल सकते हैं। अच्छा दोस्तों ये फेस टू फेस बातचीत में बोल सकते हैं, टेली, टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन में बोल सकते हैं, काफ़ी आपकी टेलीफोनिक जो कॉन्वर्सेशन है वो काफ़ी अच्छी होगी इसे। नहीं तो अगर आप चैटिंग भी कर रहे हैं इंटरनेट पर, उधर भी आपको इन सारे वर्ड्स का इस्तेमाल करने, करना चाहिए, जो भी वर्ड्स आज हम सीखेंगे। तो दोस्तों पहला वर्ड था ग्रेट, उसके बाद दोस्तों एक्सीलेंट, इसका भी वैसे इस्तेमाल करना है। कोई भी बात जो आपको अच्छी लग रही है, कोई प्लान आपको अच्छा लग रहा है, किसी ने आपका काम करके दे दिया, आपको बात बहुत अच्छी लगी, कोई टाइम पर आ गया, एक्सीलेंट, ओह दैट्स एक्सीलेंट, या सिर्फ एक वर्ड बोल सकते हैं एक्सीलेंट।
इससे सुनने वाले को अच्छा लगता है और आपकी कम्युनिकेशन में एक उछाल आता है, एक फिलिप मिलता है आपकी कम्युनिकेशन को। उसके बाद दोस्तों ब्यूटीफुल, कोई भी चीज़ जो आपको अच्छी लग रही है बात, कोई भी बात ऐसी जो आपको खूबसूरत लग रही है, फिर वही सिचुएशन है दोस्तों, आपको कोई बात अच्छी लगी, कोई प्लान अच्छा लग रहा है, आपका कोई काम हो गया, तो आप उधर बोल सकते हो ब्यूटीफुल, दैट्स ब्यूटीफुल। उसके बाद दोस्तों वंडरफुल, सेम सिचुएशंस, कोई बात आपको अच्छी लगी, कोई प्लान अच्छा लग रहा है, किसी ने आपका काम करके दे दिया, ओह वंडरफुल, दैट्स वंडरफुल। यहाँ तक कि अगर बाहर बारिश भी हो रही है और किसी ने आपको बताया कि बाहर बारिश हो रही है और आपको बारिश अच्छी अगर लग रही है, आप उस बारिश का वेट कर रहे थे, तो आप बोल सकते हो आप ओह वंडरफुल, ओह इट्स रेनिंग वंडरफुल। उसके बाद दोस्तों परफेक्ट, परफेक्ट, कोई काम एकदम अच्छी तरह से पूरा हो चुका है, आपको उस काम के बारे में बताया जा रहा है कि ये सारे काम हो गए, आप उधर बोल सकते हैं परफेक्ट। तो दोस्तों ये हर जगह बिल्कुल रेगुलर बेसिस पे हमको इन वर्ड्स का इस्तेमाल करना है। उसके बाद दोस्तों फैंटास्टिक, फैंटास्टिक के बारे में एक सिर्फ जानकारी मैं आपको दे दूं कि ये ब्रिटिशर्स ज़्यादा बोलते हैं, ब्रिटिश इंग्लिश में इसका ज़्यादा इस्तेमाल होता है। अमेरिकन्स इस तरह के वर्ड्स ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, अमेजिंग, ऑसम, इस तरह के वर्ड्स, बट ब्रिटिशर्स जो है वो फैंटास्टिक वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। तो हम इसको बोल सकते हैं, इंडिया में तो दोनों ही इंग्लिश चलती है, तो हम बोल सकते हैं फैंटास्टिक, यानी इसका भी मीनिंग वही है, बहुत अच्छा। तो जब भी कोई अच्छा काम, काम अच्छी तरह से हो गया हो, आपको रिपोर्ट दी जा रही है या कोई प्लान आपको अच्छा लग रहा है, कोई आपने किसी को एटीएम से पैसे निकालने के लिए भेजा था, वो निकाल के ले आया, आपको दे रहा है कि पैसे मैं ले आया, उधर भी बोल सकते हैं आप फैंटास्टिक। तो ये सारे वर्ड्स एक्चुअली आप बोले एक ही सिचुएशन में बोले जा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों स्मैशिंग, ओह दैट्स स्मैशिंग, कोई काम अच्छे से हो गया, फिर से वही बात, काम अच्छी तरह से हो गया, कोई प्लान बन रहा था वो अच्छे से बन गया, आपको बताया जा रहा है, एटीएम से कोई पैसे निकाल के ले आया, आप, आपको बता रहा है मैं पैसे निकाल के ले आया, आप बोल सकते हो स्मैशिंग। स्मैशिंग भी ब्रिटिश इंग्लिश में ज़्यादा इस्तेमाल होता है। ये दोनों वर्ड्स फैंटास्टिक और स्मैशिंग, इसलिए मैंने इनको एक साथ लिखा है, ये दोनों ब्रिटिश इंग्लिश में ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं। उसके बाद दोस्तों ब्रिलियंट, ब्रिलियंट, जब भी कोई काम अच्छी तरह से हो गया आप बोलते हो ब्रिलियंट, दैट्स ब्रिलियंट। अगर उस काम में थोड़ा सा दिमाग भी लगना था, बुद्धिमानी वाला भी, वाली भी बात थी, कोई रिपोर्ट लिखी जानी थी, अब वो अच्छी तरह से लिखी जा चुकी है, आपके पास आई और या कोई लेकर के आया, बता रहा है कि बॉस रिपोर्ट पूरी हो गया, आप बोलते हो ब्रिलियंट, दैट्स ब्रिलियंट। को, कोई अच्छी तरह से पास हो गया एग्जाम में, आपको बता रहे हैं कि मेरा ये रिजल्ट है, उधर भी आप बोल सकते हो ब्रिलियंट। तो दोस्तों ये POWER WORDS का हमको रेगुलर बेसिस पे, जैसा कि मैं आपसे तीन चार बार कह चुका हूँ, हमको इनका इस्तेमाल करना चाहिए। थोड़े से और POWER WORDS सीखते हैं। ये है दोस्तों रिमार्केबल, किसी ने अच्छा काम किया और आप उसकी शाबाशी उसको देना चाहते हैं, आप उसको बताना चाहते हैं कि ये बड़ा अच्छा काम था, आप बोल सकते हो रिमार्केबल। किसी के भी अच्छे काम के ऊपर आप इस बात को बोल सकते हैं रिमार्केबल, दैट्स रिमार्केबल। किसी ने कोई अवार्ड जीता, किसी को कोई रिवॉर्ड मिला, ओ रिमार्केबल। उसके बाद दोस्तों एब्सोल्युटली, आप सहमत हैं किसी की बात से, या आप वादा कर रहे हैं किसी से कोई कि हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं, बिल्कुल ये तो मैं करके ही रहूंगा, इस तरीके से, तो आपको इस वर्ड का इस्तेमाल करना है एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली।
Are you coming to the party? Oh absolutely. तो कहीं पर भी इस तरीके की बात हो जहां हाँ कहने का सेंस है आपका, या आप पूरी तरह से सहमत हैं किसी बात से, तो आप वहां पर ये वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, एब्सोल्युटली। उसके बाद दोस्तों नाइस, ओह नाइस, ये तो बड़ी अच्छी बात है, नाइस। कोई भी काम अच्छी तरह से हो गया, वही सिचुएशन है सारी जो मैंने आपको पहले बताई। या आ, कोई आपको रिपोर्ट दे रहा है, कोई एटीएम से पैसे निकाल के ले आया, काम पूरा हो गया, ओह नाइस, दैट्स नाइस। या किसी ने कोई अचीवमेंट की है आपके सर्कल में, जान पहचान में, फैमिली में, आप बोल सकते हो नाइस, नाइस, दैट्स नाइस। खाना ही बन के आ रहा है, आपको बताया जा रहा है कि खाना बन चुका है, ओह नाइस, उधर भी बोल सकते हैं आप। अच्छा दोस्तों, इसी बात पर मुझे एक बात याद आई, मैं आपको बता दूं कि कई बार हमको ये लगता है कि हम अपनी प्रोफेशनल लाइफ में तो हमको बहुत अच्छे से बोलना चाहिए, लेकिन पर्सनल लाइफ में क्या है, तो सब लोग अपने होते हैं, उनके साथ तो हम कैसे भी बात कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। हम जैसे प्रोफेशनल लाइफ में अपने वर्ड्स का सिलेक्शन करते हैं, अगर हम अपनी पर्सनल लाइफ में भी करें और वैसे ही टैक्ट के साथ, खूबसूरती के साथ बात करें लोगों से, तो पर्सनल लाइफ भी काफ़ी अच्छी हो सकती है, उसमें भी काफ़ी इंप्रूवमेंट आ सकती है। तो किसी भी चीज़ को हमको टेक फॉर राइट नहीं करना चाहिए या टेक फॉर ग्रांटेड नहीं करना चाहिए, ये ज़्यादा सही फ्रेज रहेगा। टेक फॉर ग्रांटेड नहीं करना है कि ये सब तो हमारे अपने लोग हैं, इनके साथ तो मैं कैसे भी बात कर सकता हूँ, ऐसा नहीं है। हमको हर जगह उतनी ही खूबसूरती के साथ, उतनी ही सावधानी के साथ अपना कम्युनिकेशन करना चाहिए। उसके बाद है दोस्तों एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, फिर यहाँ पर वही भाव है कि अगर आप किसी की बात से पूरी तरह से सहमत हैं तो आप वहाँ पर बोल सकते हो एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। उसके बाद है दोस्तों रियली, और रियली, इधर भी अगर आप सहमत हैं किसी की बात से तो आपको बोलना चाहिए really, oh yes really, he he is he is a good man. तो सहमत हैं आप, आप उसकी बात का समर्थन करना चाहते हैं तो आप रियली वर्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों हमारे पास स्प्लेंडिड, ये भी इसका भी मीनिंग है बहुत अच्छा, स्प्लेंडिड। कोई भी इस तरह का काम जो पूरा हो गया, आपने दिया था किसी को करने के लिए, आपको कोई रिपोर्ट दी जा रही है, एटीएम से कोई पैसे निकाल के लिए आया, आप बोल सकते हो स्प्लेंडिड। बारिश हो रही है बाहर, स्प्लेंडिड। बर्फ गिर रही है बाहर, ओ स्प्लेंडिड। उसके बाद है दोस्तों इनक्रेडिबल, इनक्रेडिबल यानी अगर किसी ने बहुत अच्छा काम किया, आप बोले वाह क्या बात है। इनक्रेडिबल का मीनिंग होता है अविश्वसनीय, यानी जो बात विश्वास के लायक नहीं हो, लेकिन जनरली इसको तारीफ करने के लिए, किसी भी बात को अच्छा बताने के लिए हम इस वर्ड का इस्तेमाल करें। oh incredible, oh that's incredible, वाह क्या बात है। Oh he got, he passed with in the first division, incredible. तो इस तरीके से इस्तेमाल करना है। उसके बाद दोस्तों हिलेरियस, हिलेरियस, ये इसका मीनिंग है फनी, मज़ेदार। कोई भी ऐसी आपको कोई जोक सुनाया जा रहा है, कोई कहानी बताई जा रही है जो बहुत ही मज़ेदार है, या कोई फिसल के गिर गया और आपको अच्छा अच्छी लग रही है बात ये सुनने में, आप चाहते थे कि वो आदमी फिसल के गिर जाए, या कोई चेयर पर से गिर गया, आपका राइवल है ऑफिस में, आपका दुश्मन है, कुर्सी से गिर गया, उसको चोट लग गई, हल्की सी चोट, ज़्यादा चोट नहीं लगनी चाहिए, तो आपको मज़ा आ गया बहुत, तो आप बोल सकते हैं ओह हिलेरियस, दैट्स हिलेरियस। तो दैट्स हिलेरियस या सिर्फ हिलेरियस इतना बोला जा सकता है। और उसके बाद दोस्तों अमेजिंग, फिर वही बात है, कोई भी चीज़ जो आपको बहुत अच्छी लग रही है वहाँ पर आप बोल सकते हैं अमेजिंग, या नहीं तो आप बोल सकते हैं ओ ऑसम, दैट्स ऑसम या ऑसम। ये भी वही है, इसका भी मीनिंग वही है, बहुत अच्छा। तो कोई भी चीज़, खाना ही बन गया, खाना खा, खा के ही अच्छा लग रहा है आपको, awesome, oh the food is awesome, या सिर्फ ऑसम, रिएक्शन में भी बोल सकते हैं और तारीफ करने के लिए भी बोल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों lovely, oh lovely, that's lovely, फिर कोई बात आपको अच्छी लगी, खूबसूरत लगी, लवली। इन वर्ड, तो इतने वर्ड्स है दोस्तों। अच्छा दोस्तों ये POWER WORDS बहुत सारे हैं, लेकिन मैंने, मैं आपको वो वर्ड्स बता रहा हूँ, आज मैंने बताया आपको, जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं और जिनको याद रखना हमारे लिए थोड़ा आसान भी है। तो इतने सारे अगर आप इनमें से पाँच छः भी याद कर लें और उनको अक्सर अपनी कम्युनिकेशन में बोलते रहें, आपको सिर्फ इतना करना है कि डेली जैसे हम खाना खाते हैं या पानी पीते हैं या सांस लेते हैं, वैसे ही आपको इन वर्ड्स को अपनी कम्युनिकेशन में इस्तेमाल करना है। अगर आप ये ठान के, इनको मन में ये बात रख के अगर आप इन वर्ड्स को इस्तेमाल करना शुरू करें तो इसका असर आपको धीरे-धीरे दिखने लग जाएगा और आपको बड़े सधे हुए तरीके से इनका इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि आज की क्लास से आपको हेल्प मिलेगी, अ, अपनी कम्युनिकेशन को अच्छा करने में। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगले वीडियो में आपको फिर ऐसे ही खूबसूरत वर्ड्स बताने की कोशिश करूंगा, या किसी दूसरे टाइप के खूबसूरत वर्ड्स या फ्रेजेस या कोई भी प्रोनाउंसिएशन का टॉपिक, ग्रामर का टॉपिक, vocabulary का टॉपिक मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा दोस्तों अगर कोई भी ऐसा टॉपिक है जिस पर आप चाहते हैं कि मैं आपको एक वीडियो बना के दे दूं जिससे कि आपकी कम्युनिकेशन और भी अच्छी हो सके, चाहे वो रिटन है चाहे स्पोकन है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए, मुझसे जितनी जल्दी हो सकेगा, अ, मैं आपको वीडियो बना करके देने की कोशिश करूंगा। Thank you very much, I will see you soon, bye bye.